चिल्ड्रंस आज हम लोग व्याकरण परिचय की लेसन सेवन सर्वनाम पढ़ेंगे। आगे देखो, स्नेहा मेला देखने गई थी। स्नेहा के साथ स्नेहा के माता पिता भी थे। मेले में स्नेहा के कई मित्र भी थे। स्नेहा मेले में झूला झूली और गुब्बारे खरीदी। स्नेहा के मित्र स्नेहा से खूब बातें कर रहे थे। तो देखो यहाँ स्नेहा संज्ञा शब्द है और ये बार बार इसका प्रयोग हो रहा है जो कि सुनने में अच्छा नहीं लगता है। तो इसको हम लोग कैसे करेंगे देखो, स्नेहा मेला देखने गई थी, उसके साथ उसके माता पिता भी थे, मेले में उसके कई मित्र भी थे। उसने वहाँ झूला झूली गुब्बारे खरीदी, उसके मित्र उससे खूब बातें कर रहे थे। तो ये स्नेहा के बदले में देखो उसके, फिर मेले के बदले में वहाँ उससे स्नेहा के बदले में का प्रयोग हुआ है और इन शब्दों को ही सर्वनाम कहते हैं। तो संज्ञा के बदले में प्रयोग किए जाने वाले शब्द को ही सर्वनाम कहते हैं। परिभाषा देखो अब, जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। जैसे वह, मैं, तुम, उसका, उनका आदि, ये सर्वनाम शब्द। अब सर्वनाम के भेद देखो, सर्वनाम के छह भेद होते हैं। पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, निजवाचक, संबंधवाचक। अब क्वेश्चन आंसर देखो, सर्वनाम की परिभाषा उदाहरण के साथ लिखिए। आंसर देखो, जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं। जैसे वह, मैं, तुम आदि। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, नाम लिखिए। सर्वनाम के छह भेद होते हैं, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, निजवाचक, संबंधवाचक। अब फिल इन द ब्लैंक्स देखो, सर्वनाम शब्द से रिक्त स्थान पूर्ति करें। डैश विद्यालय जा रहा है, वह वह यहाँ से खोज के लिखोगे। डैश वाहन घर में है, उसका, उसकी, उसकी। डैश खाना बनाना नहीं आता, मेरा, मुझे, मुझे। डैश क्या नाम है, तुम्हारा, तुम्हारे, तुम्हारा होगा। डैश कहाँ जा रहे हो, तुम, मैं, तुम। डैश अपना काम स्वयं करना चाहिए, तुम, हमें, हमें। डैश हिंदी पढ़ता हूँ, मैं, वह, मैं। डैश सागर डैश छोटा भाई है, उसका, वह, उसका, उसका। Thank you.